In this video of coordinate geometry, I'll start the second worksheet. इसमें हम सेक्शन फॉर्मूला के बारे में पढ़ाएँगे। तो क्या सीखेंगे हम लोग सेक्शन फॉर्मूला से? सपोज दो पॉइंट है ए और बी। ए का कोऑर्डिनेट्स है एक्स वन वाई वन और बी का कोऑर्डिनेट्स है x to Y to. Yashika, तुम पूछी थी मेरे से कि हम इस तरह से क्यों लिख रहे हैं, वन लिख रहे हैं, टू लिख रहे हैं, क्योंकि दोनों जगह तो एक्स है ना। दोनों का किसी भी कोऑर्डिनेट को हम लोग कैसे लिखते हैं, एक्स कॉमा वाई लिखते हैं। तो यहाँ पर जो दो पॉइंट है, दोनों के पास एक्स, दोनों के पास वाई, तो इसी वजह से पहला पॉइंट का हम दोनों चीज़ को वन दे रहे हैं, दूसरे पॉइंट का दोनों चीज़ को टू दे रहे हैं। तो सेक्शन फॉर्मूला में हम क्या सीखेंगे, सपोज यहाँ दो पॉइंट है ए और बी। पी एक पॉइंट है जो इस लाइन को एम इज टू एन के रेशियो में डिवाइड कर रहा है। रेशियो क्या है, एम इज टू एन। जैसे हम लोग ज्योमेट्री में सीखे थे ना, एक लाइन दे दिया, बोलता था इसको टू इज टू फाइव के रेशियो में डिवाइड करो, तो टू प्लस फाइव सेवन हम लोग इस तरह से पूरा ड्रॉ करते थे, फिर इसका टू और इसका फाइव को मिलाते थे, तो इस तरह से टू इज टू फाइव में डिवाइड होता था ना। तो इस बार हम लोगों को क्या करना है, ये पी का कोऑर्डिनेट निकालना है, मतलब ऐसा कौन सा पॉइंट है जो इस लाइन को एम इज टू एन में डिवाइड करेगा। ये एम इज टू एन कुछ भी हो सकता है, two is to three, one is to three, four is to five, कुछ भी। तो बेसिकली एक रेशियो दिया हुआ रहेगा और दो पॉइंट्स दिया हुआ रहेगा, ये बीच वाले पॉइंट का हम लोगों को कोऑर्डिनेट निकालना रहेगा। तो सेक्शन फॉर्मूला के अकॉर्डिंग ये कोऑर्डिनेट का होता है, इसका एक्स कोऑर्डिनेट निकालने के लिए फॉर्मूला होगा M X two plus N X one by M plus N, और इसका वाई कोऑर्डिनेट निकलेगा Y X two plus N, sorry sorry M Y two plus N Y one by M plus N. कैसे याद करेंगे, इतना बड़ा देखने में फॉर्मूला काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, तो काफ़ी सिंपल सा चीज़ ध्यान में रखना है। फिर से हम उस चीज़ को ड्रॉ कर रहे हैं। ए बी दो पॉइंट है, पी एक पॉइंट है जिसको एम इज टू एन के रेशियो में डिवाइड कर रहा है। ये एक्स वन वाई वन इसका कोऑर्डिनेट्स है और इसका कोऑर्डिनेट्स एक्स टू और वाई टू है। तो पी का पहला नंबर क्या होगा, रेशियो का पहला नंबर के साथ पीछे वाले पॉइंट का फर्स्ट कोऑर्डिनेट, तो ये बन रहा है M X two plus N के साथ एक्स वन, तो इन अ वे ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जा रहा है, तो एन के साथ X one by M plus N.
तो ये जो P का कोऑर्डिनेट होगा उसका फर्स्ट वैल्यू निकल गया, x का वैल्यू बोल सकते हैं। फिर y का भी वैल्यू चाहिए क्योंकि कोऑर्डिनेट है तो x comma Y होता है। तो y के लिए क्या करेंगे, इधर m के साथ n two, sorry y two और इधर n के साथ y one, फिर नीचे में वही है m plus N. ये बेसिक फॉर्मूला है। एक सम करेंगे तो उससे बहुत अच्छे से समझ में आएगा। वीडियो को ध्यान से देखकर समझने का कोशिश करना। तो जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है एक्सरसाइज 7.2, इसमें दिया है find the coordinates of the point which divides the join of this and this in the ratio two is to three. तो मतलब यहाँ क्या दिया है, हम लिखते हैं suppose let the points be A, तो पहला पॉइंट माइनस वन सेवन है, हम उसको ए नाम दे दिए, और जो दूसरा पॉइंट बी है हम उसको, दूसरा point four comma minus three है, हम उसको बी नाम दे दिए। तो ए और बी इस तरह से है। यहाँ हम लिख देते हैं माइनस वन सेवन और यहाँ लिख रहे हैं फोर कॉमा माइनस थ्री। सर वो रेशियो क्या दिया है, टू इज टू थ्री। तो कौन सा पॉइंट है जो इसको टू इज टू थ्री के रेशियो में डिवाइड कर रहा है? सपोज वो पॉइंट सी है और इसका कोऑर्डिनेट है एक्स कॉमा वाई। तो let the coordinates of point C be x comma y. यहाँ एम इज टू एन मतलब रेशियो क्या है, टू इज टू थ्री। तो सेक्शन फॉर्मूला के हम लोग अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं, इस पॉइंट का हम लोग कोऑर्डिनेट्स निकाल सकते हैं। तो by section formula coordinates of C, उसका फॉर्मूला क्या है, m के साथ पहला वाला के साथ एक्स टू, तो m x two plus n x one by m plus n, फिर comma m y two plus n y one by m plus n. Replace करेंगे सबका वैल्यूज। देखो इस फिगर से बहुत क्लियर हो जाएगा। एम क्या है यहाँ पर टू, तो टू के साथ क्या मल्टीप्लाई होगा फोर, और थ्री के साथ होगा माइनस वन। तो यहाँ पर हम एम एक्स टू में लिखेंगे टू इंटू फोर, फिर बीच का प्लस दे रहे हैं। यहाँ पर क्या होगा, थ्री के साथ माइनस वन मल्टीप्लाई, तो लिखेंगे थ्री इंटू माइनस वन, और नीचे में क्या है एम प्लस एन मतलब टू प्लस थ्री।
ये x का वैल्यू निकल गया। फिर कॉमा, अब c का हमको y का वैल्यू निकालना है, तो फिर से वही होगा टू इंटू वाई टू, मतलब पीछे वाला, तो टू इंटू माइनस थ्री, फिर बीच में प्लस, यहाँ थ्री इंटू सेवन होगा, बाई एम प्लस एन मतलब टू प्लस थ्री। तो ये क्या बन रहा है, थोड़ा जल्दी कैलकुलेशन हम लोग ओरली कर सकते हैं। टू इंटू फोर एट और यहाँ पर माइनस थ्री आएगा और नीचे में फाइव, यहाँ पर माइनस सिक्स, पीछे में plus twenty one by five, तो eight minus three five, five by five one आ जाएगा। यहाँ पर ये सब्ट्रैक्ट होके फिफ्टीन आएगा, फिफ्टीन बाई फाइव थ्री आएगा। तो इसका मतलब सी का कोऑर्डिनेट्स क्या हुआ, वन कॉमा थ्री। अब समझ में आया सेक्शन फॉर्मूला किस तरह से यूज कर रहे हैं। लर्न करने का बहुत सिंपल तरीका है। अगर ratio M is to N है तो एक बार एम के साथ पीछे वाला कोऑर्डिनेट्स क्या होता है, एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू, तो सामने वाला नंबर के साथ पीछे वाला, तो एम एक्स टू, फिर एन के साथ सामने वाला N X one by M plus N, ये पूरा होता है एक्स का वैल्यू। फिर वाई के लिए M Y two N Y one by M plus N, ये एक्स का वैल्यू निकलेगा, ये वाई का वैल्यू निकलेगा। समझ में आया? एक बार वीडियो को रिवाइंड करके फर्स्ट क्वेश्चन वापस देख लेना। सेकंड क्वेश्चन करते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन में क्या है ना, बोला find the coordinates of the point, points of trisection of the line segment joining this and this, मतलब दो पॉइंट दे दिया, उसको ट्राइसेक्ट किया गया है। ट्राइसेक्ट मतलब तीन हिस्सा में डिवाइड किया गया है। तीन हिस्सा में डिवाइड करने के लिए इस तरह से होगा वन टू थ्री, तो कितना पॉइंट हमको चाहिए, दो पॉइंट। तो यहां बोलेंगे let the points of trisection be P and Q. ठीक है, अब पी और क्यू का कोऑर्डिनेट चाहिए, लेकिन यहां तो कोई रेशियो बोला नहीं है, तो कॉमन सेंस है, ट्राइसेक्ट हो रहा है मतलब सब इक्वल है, मतलब ये भी वन पार्ट है, ये भी वन पार्ट है और ये भी वन पार्ट है, तो टोटल थ्री पार्ट्स हो जा रहा है। अब भूल जाओ कि यहां पर पी का अब हमको वैल्यू चाहिए, तो भूल जाओ कि यहां पर क्यू है। अगर हम साइड में रफ में ड्रॉ कर रहे हैं ए बी और यहां पर पी है, क्यू भूल गए तो पीछे में कितना हो गया, दो हिस्सा है और सामने में एक हिस्सा है, तो हम रेशियो को क्या बोल सकते हैं यहाँ पर, वन is to to. समझ में आया? क्यू को एक बार इग्नोर किए तो पीछे में टू पार्ट्स रह जा रहा है और सामने में वन पार्ट, क्योंकि जब हमको पी का कोऑर्डिनेट चाहिए तो हम सेक्शन फॉर्मूला निकालेंगे, तो सेक्शन फॉर्मूला में तो एक रेशियो चाहिए होता है ना इस तरह से, तो रेशियो मिल गया हमको वन इज टू टू। यहाँ पर हम इस तरह से ए क्यू तक नहीं ला सकते थे क्योंकि हमको पी क्यू का कोऑर्डिनेट पता नहीं है, इस वजह से हम क्यू को इग्नोर कर रहे हैं। तो अब ए का कोऑर्डिनेट्स तो पता है और बी का पता है, अब हम डायरेक्टली सेक्शन फॉर्मूला से पी का कोऑर्डिनेट्स निकाल सकते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे क्या, ये जो क्यू को हटाए हैं तो वो क्या, क्या बोलकर हटाएँगे, यहाँ लिखेंगे now P divides A B, P divides A B in the ratio one is to two, ये वन is to to के रेशियो में डिवाइड हो रहा है। Therefore coordinates of P equals to, एक बार फॉर्मूला लिखेंगे, फॉर्मूला क्या है, M x two plus N x one by M plus N, और एक बार M x M Y two plus N Y one by M plus N. Formula bar bar copy में लिख के लर्न करो। अब एम क्या है यहाँ पर, वन, थोड़ा हम इस पर डायरेक्टली करेंगे, वन के साथ क्या मल्टीप्लाई कर रहे हैं ये, तो one into minus two minus two, फिर बीच का प्लस दिए, और यहाँ एन के साथ क्या मल्टीप्लाई करेंगे फोर, तो टू इंटू फोर एट, और नीचे में क्या हो रहा है एम प्लस एन मतलब वन प्लस टू थ्री, फिर बीच का कॉमा। अब y का वैल्यू चाहिए तो सारा y का वैल्यूज यूज करेंगे, तो यहाँ पर वन के साथ क्या मल्टीप्लाई होगा, इसका पीछे का माइनस थ्री, तो वो मल्टीप्लाई के बन जाएगा माइनस थ्री, फिर बीच में प्लस देंगे, लेकिन ये मल्टीप्लाई होके two into minus one minus two आएगा, तो डबल ब्रैकेट में इस तरह से लिख दिए, और नीचे में वन प्लस टू थ्री। तो अब ये अपोजिट साइन है, सब्ट्रैक्ट होके बन रहा है सिक्स बाई थ्री, और यहाँ दोनों ही माइनस है तो ऐड होकर आ रहा है माइनस फाइव बाई थ्री। ये कट के आ गया टू, तो वैल्यू आ रहा है two by minus two comma minus five by three. मतलब ये जो पॉइंट पी है इसका कोऑर्डिनेट निकल गया two comma minus five by three. अब हमको क्यू का कोऑर्डिनेट्स चाहिए, तो उसके लिए हम पी को इग्नोर कर देंगे।
तो यहाँ पर अगर हम इस तरह से फिर से ए बी इमेजिन कर रहे हैं, क्यू पीछे की तरफ है इस बार, तो अब रेशियो क्या हो जा रहा है, सामने से पी हटाया ना, मतलब सामने में दो हिस्सा आ रहा है और पीछे में एक हिस्सा, तो टू is to one. ए का इस तरह से यहाँ वैल्यू लिख दे रहे ताकि देखने में इजी होगा। तो फोर माइनस वन और यहाँ माइनस टू माइनस थ्री। यहाँ लिखेंगे Q divides A B in the ratio two is to one. तो यहाँ पर कोऑर्डिनेट्स ऑफ क्यू, फिर से फॉर्मूला लिख रहे हैं, M X two plus N X one by M plus N और M Y two plus N Y one by M plus N. अब क्या करना है, टू को यहाँ पीछे वाले के साथ, तो two into minus two minus four, फिर वन को फोर के साथ, तो one into four four, by क्या होगा टू प्लस वन थ्री। अब वाई के लिए इधर से टू इधर से माइनस थ्री, मल्टीप्लाई होगा माइनस सिक्स, फिर बीच में प्लस, इधर वन और इधर माइनस वन, मल्टीप्लाई होके आएगा माइनस वन, और नीचे में टू प्लस वन थ्री। ये तो कट के जीरो हो जा रहा है तो ये जीरो बाई थ्री और यहाँ आ रहा है माइनस सेवन बाई थ्री। तो ये अल्टीमेटली क्या आया, zero comma minus seven by three. Therefore points of trisection are, P का वैल्यू क्या आया था two comma minus five by three और क्यू का आया zero comma minus seven by three. तो इसमें एक चीज ध्यान रखना है, जैसे बहुत जो कॉमन मिस्टेक लोगों का होता है, सपोज हम एक्स का कोऑर्डिनेट निकाल रहे हैं तो स्टूडेंट्स क्या करते हैं, टू इंटू माइनस टू करना ना, वो लोग हड़बड़ी में टू इंटू माइनस थ्री कर देते हैं, सामने वाला लेने के बदले पीछे वाला ले लेते हैं। तो वो ध्यान रखना है कि जब एक्स का कोऑर्डिनेट निकाल रहे हैं तो सिर्फ दोनों पॉइंट का एक्स को ही यूज करना है और जब वाई का निकाल रहे हैं तो वाई ही यूज करना है। जहाँ नहीं समझ में आएगा वहाँ वीडियो रिवाइंड करके देखना, क्योंकि है बहुत सिंपल चीज, लेकिन कैलकुलेशन फॉर्मूला इस तरह से लिखा हुआ है कि थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है।
इसके बाद इस इस वर्कशीट में काफ़ी सारा वैरायटी है, लेकिन वो हम एक ही वीडियो में नहीं कराएँगे। क्वेश्चन वन और टू करा दिए, क्वेश्चन थ्री करने का ज़रूरत नहीं है, वो कट कर दो। अब क्वेश्चन नाइन करवाते हैं हम, क्योंकि वो इसी टाइप का क्वेश्चन है। जैसे अभी हम लोग क्वेश्चन टू में किए कि ट्राई सेक्शन हुआ, क्वेश्चन नाइन में चार इक्वल हिस्सा में वो डिवाइड हो जाएगा। तो वो किस तरह से करेंगे, थोड़ा सा ही हम दिखाएँगे। तो जैसे क्वेश्चन नाइन में मेन दो पॉइंट है ए और बी। ए का कोऑर्डिनेट दिया है माइनस टू कॉमा टू और बी का कोऑर्डिनेट दिया है टू कॉमा एट। चार पार्ट में अगर इसको डिवाइड करना है तो इस तरह से तीन पॉइंट लेना होगा। थोड़ा सा इधर उधर हो गया, वो इक्वल नहीं दिखा पाए। तो पॉइंट्स ले रहे पी क्यू आर। तो let the three points be P Q R such that चारों हिस्सा इक्वल है ना, such that A P equals to P Q equals to Q R equals to R B. अब सबका कोऑर्डिनेट चाहिए तो एक बार हम क्यू और आर दोनों को हटा देंगे, सिर्फ पी को रखेंगे। Now side में यहाँ छोटा सा कर रहे हैं, ए बी इस तरह से है और यहाँ पर सिर्फ पी है। तो क्यू और आर भूल जाओ, तो यहाँ पर पीछे में कितना हिस्सा आ रहा है, एक, दो और तीन हिस्सा आ रहा है और सामने में बस वन है। तो रेशियो क्या बन जाएगा इसका, वन is to three. A का पॉइंट्स तो पता है, बी का पता है, तो अब पी का कोऑर्डिनेट्स निकल सकता है डायरेक्टली फॉर्मूला लगाकर। तो हम क्या लिखेंगे, कोऑर्डिनेट्स ऑफ पी आर। सबसे पहले P divides A B in the ratio one is to three. फिर लिखेंगे coordinates of P R. P का कोऑर्डिनेट्स क्या होगा, इसका वन के साथ टू मल्टीप्लाई, तो वन इंटू टू टू, फिर इसका थ्री के साथ माइनस टू मल्टीप्लाई, तो वो होगा minus six by M plus N, मतलब वन प्लस थ्री फोर। फिर वाई का कोऑर्डिनेट्स लिखने के लिए वन के साथ पीछे का एट, थ्री के साथ पीछे का टू सिक्स और नीचे में फोर।
तो ये बन रहा है माइनस फोर बाई फोर और यहाँ बन रहा फोर्टीन बाई फोर। तो ये कट के वन हो गया, ये सेवन बाई टू। तो कोऑर्डिनेट्स हो गया minus one comma seven by two. P का वैल्यू निकल गया। इसी तरह से जब हम क्यू को करेंगे तो पी और आर दोनों को इग्नोर कर देंगे। तो ये रहा ए बी और यहाँ बीच में क्यू। तो इस बार रेशियो क्या बनेगा? क्यू है इधर, सपोज पी और आर नहीं है तो इधर भी दो हिस्सा है वन टू, इधर भी दो हिस्सा है, तो रेशियो बन जा रहा है टू is to to. तो लिखो Q divides A B in the ratio two is to two, therefore coordinates of Q R, एक बार ये इसके साथ फिर ये इसके साथ। तो वो सब लाइन लिखने के बाद लिखेंगे कोऑर्डिनेट्स ऑफ क्यू आर। यहाँ एक बार टू इंटू टू फोर और two into minus two minus four, तो ये बन रहा है four minus four by M plus N, मतलब टू प्लस टू फोर। अब वाई का वैल्यू लिखेंगे, तो वाई का वैल्यू लिखने के लिए टू इंटू एट सिक्सटीन और टू इंटू टू फोर, तो यहाँ लिखेंगे सिक्सटीन प्लस फोर और नीचे में तो फोर रहेगा एम प्लस एन। तो ये बन गया ज़ीरो बाई इस तरह से वो बन जाएगा ज़ीरो कॉमा फाइव। क्यू का कोऑर्डिनेट्स भी निकल गया। अब चाहिए आर का कोऑर्डिनेट्स। तो आर के लिए हम क्या करेंगे, ये ए है ये बी है, ये हर बार इस तरह से अलग-अलग ड्रॉ करना ताकि लिखने में इजी होगा। तो अब रेशियो क्या होगा, आर यहाँ पर है, पी और क्यू को हटा देंगे तो सामने में कितना पार्ट रहेगा, वन टू और थ्री, तो इसका मतलब रेशियो बनेगा थ्री is to one. तो लिखो R divides A B in the ratio three is to one, फिर लिखना coordinates of R, R formula लगाकर आर का वैल्यू निकालो। तो इस तरह से क्वेश्चन नाइन हो जाएगा। क्वेश्चन टेन काफी सिंपल है, उसमें एरिया ऑफ रॉम्बस निकालना है, चार वर्टिसेस दे दिया उसका। तो ये जो पॉइंट्स दिया है ना, इसको हम साइक्लिक ऑर्डर में कंसिडर करेंगे। पहला पॉइंट ए, फिर बी, फिर सी, फिर डी। तो यहाँ लिखते हैं लेट द पॉइंट्स बी, पहला ए, फिर बी, सी और डी।
तो अगर हम एक फिगर ड्रॉ करेंगे A B C D rhombus एक बार हम इसी तरह से ड्रॉ कर दिए। तो एरिया ऑफ रॉम्बस क्या होता है? Half area of A B C D equals to half into diagonal one into diagonal two. ये याद होगा, एरिया ऑफ रॉम्बस का फॉर्मूला है। तो डायगोनल वन मतलब ए सी या किस बी डी को भी ले सकते हैं। तो बेसिकली फॉर्मूला होगा half into A C into B D. तो ए सी का हमको लेंथ चाहिए, लेंथ चाहिए मतलब डिस्टेंस चाहिए, तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना होगा। इसी तरह से बी डी का भी डिस्टेंस चाहिए। तो ए का कोऑर्डिनेट्स लिख रहे हैं हम थ्री कॉमा ज़ीरो और सी का लिख रहे हैं माइनस वन कॉमा फोर। तो अब फॉर्मूला क्या होता है? Now A C equals to root over of x two minus x one square plus y two minus y one square. X two क्या है? इसको जैसे कर सकते हैं, दोनों का एक्स कोऑर्डिनेट सब्ट्रैक्ट करना है ना, तो थ्री फिर डबल माइनस हो जाएगा यहाँ पर, तो वो प्लस बन जाएगा, तो थ्री प्लस वन फोर, यहाँ इस तरह से करेंगे, और यहाँ ज़ीरो माइनस फोर, तो ये बन जा रहा है four square plus minus four square. ये कट मत करना क्योंकि दोनों ऐड होकर सिक्सटीन ही आएगा स्क्वायर होकर। तो ये रूट थर्टी टू आया। रूट थर्टी टू को अगर इस तरह से उसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो इस तरह से दो पेयर बन गया, दोनों में से एक एक लेंगे तो टू इंटू टू फोर, तो ये हो जा रहा है फोर रूट टू। इसी तरह से दूसरा डायगोनल निकालेंगे बी डी, तो बी का कोऑर्डिनेट्स है फोर कॉमा फाइव और डी का कोऑर्डिनेट्स है माइनस टू माइनस वन। तो फॉर्मूला क्या है? एक्स का दोनों कोऑर्डिनेट सब्ट्रैक्ट, तो माइनस टू माइनस फोर भी लिख सकते हैं या फिर फोर के साथ इस तरह से कर सकते हैं, फोर माइनस माइनस टू मतलब फोर प्लस टू, कैसे भी लिख सकते हैं। इसमें माइनस सिक्स आएगा तो भी उसका स्क्वायर थर्टी सिक्स आएगा, यहाँ सिक्स आएगा तो भी उसका स्क्वायर थर्टी सिक्स आएगा। तो यहाँ पर हम लिख रहे हैं इस तरह से फोर डबल माइनस टू, मतलब अल्टीमेटली आ रहा है फोर प्लस टू का स्क्वायर, फिर यहाँ पर माइनस फाइव, सॉरी ये फाइव है बस, फाइव डबल माइनस वन तो वो प्लस हो जा रहा है तो यहाँ हो रहा है सिक्स स्क्वायर और पीछे में six square, thirty six plus thirty six, root seventy two आ रहा है। इसका भी प्राइम फैक्टराइजेशन करके करेंगे तो answer six root two units आएगा। दोनों डायगोनल निकल गया। तो अब हम करेंगे area equals to half into A C into B D. यहाँ पर हाफ ए सी के बदले उसका वैल्यू पुट करेंगे फोर रूट टू और बी डी के बदले सिक्स रूट टू। कट गया ये बाहर वाला। अब two into six twelve, root two into root two two, तो ये आया ट्वेंटी फोर। एरिया है तो यूनिट्स रहेगा स्क्वायर यूनिट्स। इस वीडियो में बस यही तीन चार क्वेश्चन करवाएँगे। बस एक बार दोबारा बोल दे रहे हैं कि सेक्शन फॉर्मूला मतलब अगर एक लाइन डिवाइड होता है किसी भी पॉइंट से तो हम लोग उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकाल सकते हैं। यहाँ रेशियो होगा अगर एम इज टू एन, तो एक पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकालना मतलब उसका एक्स और वाई का वैल्यू निकालना है, तो वो इस तरह से मल्टीप्लाई होकर निकलता है। मल्टीप्लाई करते वक्त ध्यान रखना कि जब x का वैल्यू निकाल रहे हैं तो खाली x को काम मिलेंगे, तो ये दोनों हट जाएगा। अब सिर्फ क्रॉस करना है, पहला नंबर दूसरा कोऑर्डिनेट, दूसरा कोऑर्डिनेट पहला, और नीचे में m प्लस एन। फिर जब y का निकालेंगे तो x को कवर कर दो, जैसे क्रॉस मल्टीप्लाई में सिखाया था ना, कवर कर करके करना, उसी तरह से। तो यहाँ m के साथ y2, पीछे वाला के साथ सामने वाला, प्रैक्टिस के साथ हो जाएगा। So complete the sums which I have done in the video.